हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ इमली की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी। बिल्कुल हलवाई की जैसी जैसी शादियों में आपने देखी होगी और इसको हम स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं कांच के जार में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। सबसे पहले हमने इमली ले ली है और उसको एक बड़े बर्तन में डालकर गर्म पानी में अच्छे से डुबोकर भिगोकर रख दिया है। अब इसे अच्छे से खोल देंगे जिससे कि अच्छे से फूल जाए, उसका सारा पल्प गुठलियों से अलग हो जाए। इसे आप कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए भिगो कर रख दीजिए। जब ये फूल जाएगी उसे इस तरीके से हाथ से मसलते हुए इसका सारा रेशा गुठलियों से अलग निकाल लेना है। ये हमारा पानी काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा जब हम हाथ से इसे इस टाइप से मसलेंगे। तो इस तरीके से अच्छे से मसलते हुए सारा पल्प निकाल लीजिए। जिस जिस तरीके से आज मैं आपको चटनी बनानी बताऊंगी उस तरीके से आपकी चटनी पाँच या दस मिनट में तैयार हो जाएगी। अब ये छन्नी में डालकर ये देखिए मैंने इसका रेशा निकाल लिया है। मैंने मसाले ले लिए, नमक, लाल मिर्च, गरम मसाला और अगर आपके पास सोट पाउडर है तो सोट पाउडर, और ये शक्कर ले लिए और चीनी ले लिए। अगर आपके पास गुड़ है तो आधा गुड़ आधी चीनी लीजिए। अब मैंने पल्प को पकने के लिए रख दिया था। इसमें मैंने सबसे पहले चीनी ऐड कर दी है। अब चीनी को हम चलाते हुए घोल देंगे। उसके बाद हम इसमें शक्कर ऐड कर देंगे। इसमें आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब हमने शक्कर ऐड कर दी है। इसमें आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पानी डालेंगे तो उतना ही टाइम आपको पकाने में लग जाएगा। तो ज़्यादा टाइम पकाने के लिए नहीं चाहिए, आपकी जल्दी बन जाएगी सौंठ। और इसमें मसाले ऐड कर दिए हैं। इसको चलाते हुए अच्छे पकने के लिए छोड़ दीजिए। धीमी आंच कर दीजिए। ये मंदी मंदी आंच पर अच्छे से पक जाएगी। ये देखिए ये हमारी सौंठ बिल्कुल बढ़िया तरीके से तैयार हो गई है। ये बिल्कुल ना ही पतली ना ही गाढ़ी, बिल्कुल जैसी हम शादियों में देखते हैं बिल्कुल उसी टाइप की बनी है। इसे आप स्टोर करके पंद्रह से बीस दिन के लिए भी आराम से कांच के जार में रख दीजिए तो फ्रिज में ये ख़राब नहीं होती है। टिक्की के साथ, गोलगप्पे, दही बड़े जो भी आप बनाएं उसके साथ सबके साथ यूज कर सकते हैं। एक कांच का जार ले लिया है मैंने। अब इसके कांच के बाउल में मैं अपनी सोट को निकाल लूँगी। आपके पास जार हो, बाउल हो, कुछ भी हो, मतलब कांच के बर्तन में ये सेफ रखी रहती है, ख़राब नहीं होती है। अब ये देखिए सोंठ निकाल दिया है। अब मैं खरबूजे की गिरी और तरबूज की गिरी ले लेती हूँ और मैंने उन्हें भून के रख लिया है पहले घी में, तो मैंने इसमें ये ऐड कर दी हैं। ये देखिए आप इसमें चाहें तो काजू, किशमिश जो भी आपके पास अवेलेबल हो सब डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स करके अब ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए कुछ टाइम। और जब ये अच्छे से ठंडी हो जाए उसके बाद इसे फ्रिज में स्टोर करके रख दीजिए। ये बहुत ही यम्मी, बहुत टेस्टी, खट्टी मीठी, हर चीज़ में इसका फ्लेवर अच्छा लगता है। तो एक बार ट्राई कीजिए और लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you guys, thank you so much.